Hey everyone, good morning to all of you and welcome to Logic Pathshala. तो इस वीडियो में हम करेंगे बहुत ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नेम है international organisation and their headquarters. तो जो भी international Organization है उनके headquarters मुख्यालय कहाँ पे हैं उनको हम ट्रिक से याद करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको डायरेक्ट याद है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मान लीजिए अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है याद करने में तो आप इन TRICKS की हेल्प ले सकती हैं, ठीक है। सो ट्रिक ऐसा नहीं होता कि कंपलसरी ही आपको याद करनी है, अगर आपको नहीं होता तो हेल्प ले सकते हैं आप इनकी, ठीक है। सो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, पूरा ध्यान से सुनेगा, अच्छे से आप लोगों को यहाँ पर सारी चीज़ें मैं क्लियर करूँगी एंड बहुत ईजी ट्रिक यहाँ पर हम लोग करेंगे। इसके अलावा देखो, अगर आप टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हो तो जल्दी से जुड़ें टेलीग्राम ग्रुप से, लॉजिक पाठशाला 16। एंड इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे मैं आपको देखो सारे पीडीएफ जो होते हैं वो शेयर कर देती हूँ। सो जो भी मेरी वीडियो होती है उसका पीडीएफ आपको नेक्स्ट डे मिल जाता है, ठीक है। सो डोंट वरी, आप लोग जल्दी से जाएं इस ग्रुप को ज्वाइन करें एंड कोई स्पेशल रिक्वेस्ट हो, कोई भी आपकी क्वेरी हो, सो आप लोग वहाँ भी मुझे बता सकती हैं। चलो फिर देखो, प्यारी सी एक प्रेजेंटेशन बनाई है आप लोगों के लिए। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा है, सो डोंट वरी। सो देखो, सबसे पहला ऑर्गेनाइजेशन है हमारा यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में बोलते हैं इसको संयुक्त राष्ट्र संघ। शॉर्ट फॉर्म यहाँ पे लिखी हुई है यूएनओ, कभी-कभी शॉर्ट में हो जाता है, सो वो भी मैंने लिख दी है। अब इसका हेडक्वार्टर देखो न्यूयॉर्क में है जो यूएसए में है। कैसे ध्यान रखेंगे, देखो जितने भी नेशंस हैं, सारे जो नेशंस हैं मतलब सारे जो राष्ट्र हैं, जब वो एक साथ संघ में आते हैं, संघ में मतलब मिलते हैं, संघ, संघ से संघ बन जाएगा, ठीक है, तो कुछ नया बनता है भाई। इतने सारे राष्ट्र जब एक साथ मिलेंगे, एक साथ साथ में आएंगे, तो कोई नई बातें को के बारे में डिस्कस तो करेंगे, तो कुछ ना कुछ क्या बनेगा, नया बनेगा, नई खिचड़ी पकेगी। तो बस नेशंस जब संघ में आते हैं मतलब संघ, तो राष्ट्र संघ से बन जाएगा हमारा नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। एंड कुछ नया बनता है, नया से हम लोग क्या बनाएंगे, न्यू, और न्यू से क्या बनेगा हमारा न्यूयॉर्क बनेगा, ठीक है। सो इजी, बहुत इजी है। और क्वेश्चंस भी बस आपको डायरेक्ट इस पे बनते हैं। देखो सिर्फ आपको, अ, ऑर्गेनाइजेशन का नाम दिया होगा और आपको headquarters का नहीं पूछा होगा, इसके अलावा यहाँ से कुछ क्वेश्चन नहीं बनता और, ठीक है। चलो, ज़्यादातर headquarters से पूछे जाते हैं इसलिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला है United Nations Children Fund, so इसको यूनिसेफ बोलते हैं, यानी संयुक्त राष्ट्र बाल निधि। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क यूएसए में है। अब इसे कैसे ध्यान रखेंगे, देखो बच्चों जैसा अगर फ़न करना है, है ना, जो बच्चे होते हैं वो बहुत ज़्यादा फ़न करते हैं, आपको पता है। सो अगर उनके जैसा फ़न हमें हमेशा करते रहना चाहिए। बचपना कहते हैं ना, कभी नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि फ़न, वो फ़न जो है ना वो कभी पुराना नहीं होता, वो नया का नया बना रहता है और हमारी लाइफ में बहुत अच्छे से करती रहती है। सो बस बच्चों जैसा फ़न मतलब चिल्ड्रन फ़न से हो जाएगा चिल्ड्रंस फंड, एंड नया रहता है वो हमेशा, तो नया से क्या बन जाएगा, न्यूयॉर्क बन जाएगा। बहुत इजी TRICKS हैं, ध्यान से सुनेगा एकदम याद हो जाएगा फटाफट से, ठीक है। चलो हम मज़े मज़े में ऐसे ही इसको पढ़ते रहते हैं। आगे है देखो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, है ना, डब्ल्यू एच ओ बहुत सुना होगा, headquarters का है जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में। तो भाई आपको पता है कि हम हमें जीने के लिए ना अपना स्वास्थ्य तो अच्छा रखना पड़ेगा ना, पता चले स्वास्थ्य बिगड़ गया और आप क्या बिल्कुल निकल लिए, नहीं ऐसा हमें नहीं करना। तो जीने के लिए भैया अगर हमें अच्छे से अपनी लाइफ को जीना है तो जो हमारी हेल्थ है ना उसको अच्छा रखना पड़ेगा। तो बस हेल्थ से आपको बन जाएगा हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, और जीने से क्या बन जाएगा, जेनेवा बन जाएगा। सो हो जाएगा जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, राइट। चलो अगला इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं I L O, इसका हेडक्वार्टर भी जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में ही है। तो देखो जो लेबर्स होते हैं, जो श्रमिक होते हैं, बड़ा काम करवाया जाता है उनसे, है ना, उनके बारे में सोचते ही नहीं है। तो लेबर्स बोल रहे हैं भैया कितना काम कराओगे, जीने भी दो, तो बस जीने भी दो, कितना काम कराओगे, लेबर्स ऐसा बोल रहे हैं। तो जीने से बन जाएगा जेनेवा। कौन बोल रहा है, लेबर बोल रहे हैं, तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन इसका नेम हो जाएगा। इजी है ना, इजी है, मज़े मज़े आ रहे हैं। चलो लाइक मारो, लाइक ठोको जल्दी से, मज़े आ रहे हैं तो। अगला देखो क्या है, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization यानी यूनेस्को, headquarters का है पेरिस फ्रांस में। बहुत ईजी है देखो, अगर किसी नेशन में देखो सब कुछ अच्छा होता है, सब कुछ अच्छे का मतलब है जैसे वहाँ की एजुकेशन अच्छी है, वहाँ के जो साइंटिस्ट हैं वो अच्छे हैं, वहाँ का कल्चर अच्छा है, है ना। अगर सब कुछ अच्छा अच्छा है तो ऐसा लगता है ना इस जन्नत में आ गए हो भैया, कौन सा राष्ट्र है भैया, कितना सब कुछ अच्छा है यहाँ तो, तो ऐसा लगता है ऐसे जन्नत में आ गए हो। जन्नत में मतलब ऐसा लगता है ऐसे परियों के शहर में आ गए हो, है ना। जन्नत में कहते हैं ना परियाँ होती हैं, ये होता है वो होता है, तो ऐसा लगता है हम जन्नत में आ गए, परियों के शहर में आ गए। तो परियों से, परी से क्या बन जाएगा, पेरिस बन जाएगा, ठीक है। देखो पेरिस में परी आ रहा है ना, तो थोड़ा सा आप लोगों को रिलेट करना पड़ेगा, बाकी आप लोग यहाँ से कर लोगे, राइट। चलो अगले पे बढ़े, अगला देखो क्या है। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्या है, वर्ल्ड मीट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। मीट्रोलॉजिकल का मतलब होता है मौसम विज्ञान संगठन, जिसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। सो देखो कैसे ध्यान रखेंगे। अब आपको पता है कि मौसम भी तो हमारे अनुकूल होना चाहिए ना, ताकि हम लोग जी पाएँ अच्छे से। अब ऐसा है कि ऑक्सीजन ही नहीं हुई तो कैसे जी लोगे, तो बस किसी भी नेशन का मौसम भी अच्छा होना चाहिए। मौसम मतलब मेट्रोलॉजिकल से कनेक्टेड हो जाएगा, और मौसम ऐसा होना चाहिए ताकि हम उस वहाँ पे जी पाएँ, है ना। तो जीने से क्या हो जाएगा, जेनेवा हो जाएगा। लेबर वाला भी वही था देखो, क्योंकि लेबर्स को इतना काम कराया जाता है कि उनको जीने ही नहीं दिया जाता, तो वो भी आप लोग यहाँ से रिलेट करेंगे। आगे देखो क्या है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यानी यूएसए में। सो कैसे ध्यान रखेंगे, देखो इंटरनेशनल मॉनेटरी, मॉनेटरी मतलब होता है मुद्रा, मुद्रा मतलब पैसा, और पैसा किसके पास होता है भैया? अमीर लोगों के पास पैसा होता है। अमीर से हमारा बनता है हमेशा अमेरिका, और अमेरिका, अमेरिका की कैपिटल क्या है? वॉशिंगटन डीसी। तो बस इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। इजी है याद करना, इतना डिफिकल्ट नहीं है। बस आपको अमीर जैसे ही मिल जाएगा ना, बस अमीर से आप लोग अमेरिका बना लोगे, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको हमेशा बताया कि हम लोग अमेरिका से अमीर को ही रिलेट करते हैं। क्लियर है ना? चलो मज़े मज़े में पढ़ना है तो नेक्स्ट पढ़ते हैं। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसका उसको बोला जाता है नाटो, बहुत सुना होगा नाटो के बारे में। इसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। सो देखो ट्रीटी का मतलब होता है ट्रीट देना। जैसे हम लोग किसी को ट्रीट देते हैं कि चल भैया पार्टी करती हैं, तेरा यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, चल ट्रीट दे, पार्टी दे, है ना। तो भाई कोई ऐसा बंदा है कि जो पार्टी नहीं देना चाहता, तो वो लास्ट में हम लोग उससे क्या कहते हैं, भैया तू पार्टी नहीं दे रहा, एट लास्ट, ठीक है, एट लास्ट भैया कॉफ़ी तो पिला दे, ब्रू वाली पिलाना लेकिन कॉफ़ी। तो देखो हो जाएगा सारा लेट। एट लास्ट ट्रीट में ब्रू वाली कॉफ़ी पिला दे, तो एट लास्ट से एटलांटिक, ट्रीट से ट्रीटी बन जाएगा आपका, और कॉफ़ी पिला दे कौन सी, ब्रू वाली, तो ब्रू से क्या बन जाएगा आपका, ब्रूसेल्स बन जाएगा, ठीक है। तो बहुत ईजी ईजी TRICKS है। सो नेक्स्ट हमारे पास है सार्क। सार्क जिसको हमारी फुल फॉर्म में बोलते हैं South Asian Association for Regional Cooperation. इसका हेडक्वार्टर है काठमांडू नेपाल में। सो देखो अब आपने जो साउथ के मैन देखे होंगे, है ना, साउथ में जो मैन देखे होंगे वैसा लगता है ना बहुत ज़्यादा मतलब तकड़े हट्टे कट्टे लगते हैं, जैसे किसी का पूरा क्या कर देंगे, खात्मा ही कर देंगे। लेकिन वो बहुत ही कैसे होते हैं, अगर हम उनको जानें तो बहुत ही सहयोगी होते हैं, बहुत ही रीजनल होते हैं, ठीक है। तो देखो हो जाएगा इससे रिलेट साउथ के जो मैन होते हैं, तो काठमांडू में वैसे मैन आ रहा है बट फिर भी आप लोग रिलेट कर सकते हो। वो बहुत ही मतलब ऐसे सख्त होते हैं, मतलब उनको देख के सकता है कि वो किसी का खात्मा कर देंगे, तो खात्मा से हो जाएगा काटमा। देखो काठमांडू में काटमा आ रहा है ना, तो काटमा से मैंने खात्मा रिलेट किया है, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा सहयोग नेचर के होते हैं, रीजनल होते हैं, तो बस रीजनल कॉरपोरेशन यहाँ से हम लोग रिलेट कर सकते हैं। अगला देखो हमारे पास क्या है, World Wide Fund for Nature, जिसको बहुत ही ज़्यादा आपने सुना होगा, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इसका जो है वो शॉर्ट में हम लोग इसे बोलते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। सो देखो अगर हम नेचर के लिए फंड इकट्ठा करते हैं, मतलब नेचर के लिए जब भी हम कोई भी काम करते हैं, चाहे वो फंड इकट्ठा करें, उसकी रखवाली करें, उसको कंजर्व करें, तो बहुत ही ज़्यादा क्या मिलती है, खुशी मिलती है, क्योंकि नेचर भाई आपको उनका उसका ख्याल रखना चाहिए। सो खुशी को हम लोग इंग्लिश में ना ग्लैड भी बोलते हैं, तो ग्लैड से बन जाएगा ग्लैंड बन जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रहेगा ना, तो इजी ज़्यादा नेचर के लिए हम काम करते हैं। तो अगला देखो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जिसका हेडक्वार्टर कोलोग्नी स्विट्ज़रलैंड में है। तो देखो अगर हमें अपनी इकोनॉमी अच्छी करनी है अगर हम पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी अच्छा करना चाहते हैं तो शुरुआत हमें कॉलोनी से करनी पड़ेगी। कॉलोनी का मतलब है शुरुआत लोगों से करनी पड़ेगी, धीरे धीरे करके हम फिर अपना स्टेट, फिर अपना कंट्री, फिर अपना वर्ल्ड की इकोनॉमी को अच्छा कर सकते हैं। लेकिन शुरुआत कहाँ से करेंगे? कॉलोनी से। तो कॉलोनी से क्या बन जाएगा? कॉलोनी बन जाएगा। ठीक है, ईजी सी ट्रिक है जो हमें याद हो, हो सकती हैं। अगला दे है International Union for Conservation of Nature, I U C N. तो देखो जब भी नेचर आ गया ना आपका कि नेचर को चाहे कंजर्व करो, नेचर को चाहे फंड इकट्ठा करो, उसकी रक्षा करो, उससे हमें हमेशा क्या मिलेगी? खुशी ही मिलेगी। और खुशी से हम लोग को बनाना है ग्लैड, और ग्लैड से क्या बन जाएगा? ग्लैंड बन जाएगा। ठीक है, इजी होगा याद करना आप लोगों के लिए, बस आप लोग छोटी सी चीज़ों को क्या करना, आपको ध्यान करना है। अगला देखो क्या है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। सो ट्रेड का मतलब होता है व्यापार। जब भी हम कोई व्यापार करते हैं, मतलब आपने देखा होगा कि व्यापार कोई भी कर सकता है, कोई भी, जिस कोई भी जेंडर का व्यक्ति हो, चाहे मैन हो वुमेन हो, व्यापार कोई भी कर सकता है। तो जेंडर में देखो जी ई एन आता है, तो जेनेवा में भी जी ई एन आता है। तो बस थोड़ा सा हमें यहाँ से इसको रिलेट करना है कि व्यापार कोई भी कर सकता है। अगला देखो क्या है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर भी जेनेवा में है। सो, जब भी हम देखो जीने के लिए हमें बुद्धि का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप बहुत ही ज़्यादा स्वीट बनोगे तो प्रॉपर्टी बन जाओगे सबकी, क्योंकि जो स्वीट बंदे होते हैं, मतलब जो बहुत ज़्यादा स्वीट होते हैं, लोग उनका फ़ायदा उठाते हैं, ये तो आपको भी पता है। तो भाई जीने के लिए हमें अपनी बुद्धि का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, इंटेलिजेंट बनना पड़ेगा। तो बस जीने से जेनेवा, बुद्धि से इंटेलेक्चुअल बन जाएगा, स्वीट से स्विट्ज़रलैंड भी बन गया, और प्रॉपर्टी बन जाओगे, संपदा बन जाओगे किसी की, मतलब प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। तो देखो पूरा का पूरा रिलेट कर लिया हम लोगों ने, क्लियर है। अगला देखो है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन। तो मैरीटाइम से हमें बनाना है मैरी, मैरी मतलब शादी, है ना। जब शादी करते हैं तो बहुत ही खर्चा आता है, तो उसके लिए क्या ले लेते हैं, लोन ही लेना पड़ता है भैया, इतना खर्चा है हमारे पास तो है ही नहीं इतना पैसा, तो लोन लेना पड़ता है। तो लोन से क्या बन जाएगा, लंदन। लंदन में एल ओ एन आ रहा है ना, तो थोड़ा सा रिलेट करेंगे। आगे है एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरपोरेशन, तो इसका हेडक्वार्टर है सिंगापुर में, एपेक इसको शॉर्ट में बोलते हैं। तो कैसे ध्यान रखेंगे, देखो अगर हमें ऐश करनी है, एशिया से क्या बनेगा ऐश, अगर हमें ऐश करनी है तो गाना वाना गाते हैं। जब ऐश करते हैं तो आपको पता है गाना वगैरह सिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा मज़े लेते हैं। और अगर आपको शांत रहना है, पैसिफिक में आ रहा है ना शांत, तो भैया सहयोग करो दूसरे का, ठीक है, शांत रहना है, सहयोग करो, मदद करो दूसरे की, आर्थिक करो, चाहे जो भी मर्जी सहयोग करो। लेकिन ऐश करनी है तो फिर तो धूम मचा दो, एकदम गाना गा दो पूरा, तो हो गया ना, सिंगापुर रिलेट हो जाएगा इससे। आगे है देखो association for South East Asian Nations, ASEAN सुना होगा बहुत ज़्यादा, इसका हेडक्वार्टर है जकार्ता। तो भैया हमने क्या बोला कि जा भाई जा, जी ले अपनी ज़िंदगी, सुना होगा ना डायलॉग, जा किरण जा, चलो तो हमने बोला जा भाई तू साउथ ईस्ट के जितने भी नेशंस हैं उसमें कार से घूम के आ जा, ठीक है। तो जा से देखो जा कार, जकार में जा और कार दो वर्ड आ रही हैं, दोनों को हमने रिलेट कर लिया। कहाँ जा घूमने, साउथ ईस्ट के जो नेशंस हैं वहाँ पे चले जा घूमने, तो बस जकार्ता यहाँ से रिलेट हो जाएगा। अगला है वर्ल्ड बैंक। भैया पूरे विश्व का बैंक है ये, तो इसके पास बहुत बढ़िया पैसा तो होगा ही, है ना। अब पैसा किसके पास होता है, अमीर लोगों के पास होता है, और अमीरों का हम्म, क्या है राजधानी, वॉशिंगटन डीसी है। तो जैसे ही पैसा आ जाए ना तो पैसे से अमीर रिलेट कर लिया करो, ठीक है। आगे देखो है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन, जो प्रवासी हैं उनके लिए भी एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका हेडक्वार्टर है जेनेवा। देखो अभी आपको पता था कि कोविड का क्राइसिस चला 2020 में बहुत ज़्यादा, अभी भी चल रहा है। उस टाइम लोगों को जीने के लिए, क्योंकि भाई उनका काम वगैरह छिन गया था, तो लोगों को जीने के लिए माइग्रेट करना पड़ गया, दूसरी जगह जाना पड़ गया, क्योंकि जहाँ वो रहते थे वहाँ से उनको कोई भी इनकम नहीं हो रही थी। तो जीने के लिए उनको क्या करना पड़ा, माइग्रेट करना पड़ा। तो जीने से जेनेवा और माइग्रेट से माइग्रेशन हो जाएगा। सो ये थी आज की हमारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की ट्रिक। ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कैसी लगी tricks. एंड इस पर क्वेश्चंस हम लोग इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि बस आपसे ऑर्गेनाइजेशन का नाम देके आपसे हेडक्वार्टर पूछेंगे, ठीक है। तो अगली वीडियो फिर से एक इंपॉर्टेंट tricks की होगी, देखते हैं कौन सा किसका नंबर आता है अब। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video. इसी तरीके से लव एंड सपोर्ट अपना बनाए रखें लॉजिक पाठशाला पे। Thank you.